अंधविश्वास के चलते रेगिस्तानी जहाज़ पर्यटन का हिस्सा राज्य पशु ऊँट की गर्दन काटने के मामले में पीपल फॉर एनिमल्स के प्रदेश प्रभारी बाबूलाल जाजू ने पुलिस अधीक्षक उदयपुर से ऊँट की गर्दन काटने का घोर शर्मनाक व निंदनीय कृत्य बताते हुए अपराधियों के खिलाफ पशु बलि अधिनियम, राज्य पशु संरक्षण अधिनियम, अंधविश्वास अधिनियम व पशु क्रूरता अधिनियम की विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज कर कठोर कार्रवाई की मांग की। जाजू ने बताया कि राज्य पशु ऊँट की संख्या घटते घटते मात्र 25 प्रतिशत रह गई है। ऊँट की गर्दन काटने के क्रूर कृत्य से जाजू ने पूर्व केंद्रीय मंत्री व पीपल फॉर एनिमल्स की राष्ट्रीय अध्यक्षा मेनका गांधी को भी कार्रवाई के लिए अवगत कराया है। जीव जंतु कल्याण बोर्ड भारत सरकार के स्टेट कोऑर्डिनेटर अधिवक्ता महेंद्र सिंह कच्छावा ने ऊँट की गर्दन काटने के मामले को गंभीरता से लेते हुए जीव जंतु कल्याण बोर्ड नई दिल्ली को भी कार्रवाई हेतु दूरभाष पर चर्चा की। जाजू ने जिला कलेक्टर उदयपुर को उक्त मामले को गंभीरता से लेने की मांग करने के साथ ही मुख्यमंत्री से ऊँट की गर्दन काटने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की।
उदयपुर में राज्य पशु ऊँट पर्यटन का हिस्सा रेगिस्तानी जहाज, जिसकी गर्दन काट करके अंधविश्वास के चलते एक बहुत बड़ा शर्मनाक और क्रूर जो कृत्य हुआ है, उदयपुर कलेक्टर और उदयपुर पुलिस अधीक्षक से मैं ये मांग करता हूँ कि ऊँट की गर्दन काटने वाले चार अपराधियों के खिलाफ चार विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज हो। पशु बलि अधिनियम, अंधविश्वास अधिनियम, पशु क्रूरता अधिनियम, राज्य पशु संरक्षण अधिनियम के तहत गंभीर मामला दर्ज हो और चारों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई हो, क्योंकि पहले ही राज्य पशु ऊँट की संख्या मात्र घटते घटते 25 प्रतिशत रह गई है और ऐसे अंधविश्वास में इस तरह के कृत्य करने वालों को, अपराधियों को बख्शा नहीं जाना चाहिए। राज्य के मुख्यमंत्री से भी मैं मांग करता हूं कि इन अपराधियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए।